हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने channel supporting of Pharmacy में। तो दोस्तों, हम लोगों ने बी Pharmacy सिक्स सेमेस्टर वालों का हर्बल ड्रग टेक्नोलॉजी का यूनिट सेकेंड न्यूट्रास्यूटिकल हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है और इसमें एक लेक्चर पढ़ के कंप्लीट कर दिया है। और पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने जनरल जो बातें थी न्यूट्रास्यूटिकल के बारे में ये टोटली कंप्लीट कर दिया है। आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे study of following herb as health food. इसमें हम लोग को पढ़ना है अल्फा, chicory, Ginger, उसके बाद fenugreek, garlic, honey, amla, gingers, उसके बाद Ashwagandha, Spirulina, इन सभी के बारे में आज के लेक्चर में टोटल इतना पढ़ के कंप्लीट कर देंगे। जिसके बाद एक चैप्टर आप लोग का यहाँ पे बच रहा है, वो भी अगले वाले लेक्चर में कंप्लीट कर दूंगा। तो चलिए ध्यान से देखते हैं, हम लोग इसके बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। देखिए ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। इसमें थोड़ा सा हेडिंग इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें सबसे पहला हेडिंग डाला जाता है कि इसका सिनोनिम्स क्या है, इसका सिनोनिम्स क्या है, फिर इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या है। बायोलॉजिकल सोर्स जानने के बाद उसका फैमिली किसका है, किस फैमिली से बिलोंग करता है, इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट क्या है, इसका यूज क्या है। जैसे कि आप लोगों ने फार्माकोग्नोसी में पढ़ा था, उसी तरीके से कुछ इसमें भी इस टॉपिक को पढ़ना है। तो चलिए बारी बारी से एक एक करके डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो हेडिंग डालेंगे इसमें herb as a health food. ठीक, देखिए इसमें सबसे पहला जो है वो है Alfalfa. क्या है? Alfalfa. तो इसका सबसे पहले देखेंगे बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है। Biological source, it is the enteric plant of Medicago sativa belonging करता है। इसका फैमिली क्या होता है? फैबिकी। ठीक, इसका फैमिली थोड़ा सा जानकारी आप लोग को रहना चाहिए कि ये किस फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक, केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट की बात करते हैं कि इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट क्या होता है। Leaf, sprout and seed contain vitamin K, vitamin C, copper, manganese, folate, thiamine, riboflavin, magnesium and iron. ठीक, one cup of the spy root contain one gram of protein and one gram of carbohydrate and it is also high content of bioactive compound, जैसे कि हो गया स्पेरिन्स, उसके बाद क्यूमरिन्स हो गया, फ्लेवोनाइड हो गया, फाइटोस्टेरॉल हो गया, उसके बाद फाइटोस्ट्रोजेंस हो गए, उसके बाद एंड एल्कलाइड हो गए। ये सब इसके कुछ पॉइंट हो गए। क्या? केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट। हम लोगों ने क्या क्या देखा है कि Alfalfa का बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है, ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, इसका यूज क्या होता है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूंट हम लोगों ने देख लिया। अब बात करने जा रहे हैं कि इसका यूज क्या होता है। तो ये यूज किया जाता है हाइपरकोलेस्ट्रीन में, हाइपर एंटी हाइपरटेंसिव में, डाययूरेटिक्स में यूज किया जाता है। उसके बाद गैल्को ट्यूब्यूस में यूज किया जाता है, एंटी आर्थराइटिक्स में यूज किया जाता है, टू ट्रीट किडनी स्टोन के लिए भी ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है।
और इसका यूज किया जाता है टू रिलीव मीनोपाउसियल सिम्टम्स के लिए, एंटीऑक्सीडेंट में भी यूज किया जाता है ये, ठीक। इसमें साठ नोट थोड़ा सा जान लीजिए। ये जो होता है flavonoid are reported to possess antioxidant, anti inflammatory and anti microbial properties होती है, ठीक। इतना समझ में आ गया आप लोगों को। हम लोगों ने Alfalfa में ये सात नंबर के क्वेश्चन बन जाते हैं। Write the biological source, family, chemical constituent and uses of the alfalfa, ठीक। इसके बारे में पूरा डिटेल पूछ लेता है, राइट डिटेल नोट ऑन, तो इतना आप लोग अच्छे तरीके से जरूर पढ़ लेना। अब हमारा दूसरा है चिंकोरी। क्या होता है चिंकोरी का बायोलॉजिकल सोर्स? यहाँ पे आप लोग लिखेंगे बायोलॉजिकल सोर्स। बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है, ये कहाँ से ऑब्टेन्ड किया जाता है? It is obtained from the plant. किस प्लांट से? चिंकोरियम एनिवियस, ठीक। इस प्लांट से ये क्या किया जाता है, ऑब्टेन्ड किया जाता है। और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है? ये जो होता है एस्टेरियस फैमिली से क्या करता है, बिलोंग करता है। इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है? Chicory contain a variety of nutrient which include carbohydrate, protein, vitamin, mineral, soluble fibre, phenols, insulin, उसके बाद coumarins, tannins, monomeric, flavonoid, sesquiterpene, lactone and beta carotene, ठीक। ये इसका होता है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट। I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि क्या होता है चिंकोरी का बायोलॉजिकल सोर्स, मतलब ये कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है। Write the biological source and family of the chicory. तो क्या लिखेंगे बायोलॉजिकल सोर्स में, क्या लिखेंगे, ये कहाँ से ऑब्टेंड किया जाता है, किस प्लांट से ऑब्टेंड किया जाता है और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट भी हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग देखने जा रहे हैं यूज, कि ये कहाँ यूज किया जाता है। तो चलिए देखते हैं यूजेज। देखिए, the root are used as a coffee substitute and additive, they are mixed in Indian filter coffee, used in high BP, high BP में भी यूज किया जाता है, हार्ट फेलियर में भी यूज किया जाता है, loss of appetite, stomach upset, constipation में भी, कैंसर लीवर में भी यूज किया जाता है, कैंसर में, लीवर डिजीज में and gall bladder disorder, inflammation and hepatic toxicity के लिए, ये सब के लिए ये यूज किया जाता है। अब हम लोग देखने जा रहे हैं Ginger. Ginger का बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है? Ginger जो होता है इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है? तो देखिए, it is dried rhizomes of the ginger, Zingiber officinalis, belong करता है किस फैमिली से? Ginger बिकरसियस, ठीक, जिंजबाइकरसियस, ठीक, कहाँ से बिलोंग करता है? जिंजीबरसियस, यहाँ से बिलोंग करते हैं, जो कि इसके बारे में ये टोटल है बायोलॉजिकल सोर्स। केमिकल, अब बात करने जा रहे हैं केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की, क्या होता है इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट। तो देखिए, it contain volatile oil, mineral resins, ginger oil contain gingerbreads, bisabolene, फ्रेंस, उसके बाद सिक्यूल फेरेड्रिन and curcumins. Resin contain phenolics ketone such as gingerols, shogaols, gingers one and other compound. ठीक, हम लोगों को बस इसमें यही जानना है कि Ginger का बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होते हैं, इसके फैमिली क्या होते हैं, किस फैमिली से बिलोंग करता है और ये किस लिए यूज किया जाता है। बस यही इंपॉर्टेंट है इसमें। अब ये किस लिए यूज किया जाता है, क्या क्या कहाँ कहाँ यूज किए जाते हैं, तो देखिए stomachic, aromatic, carminative, stimulant, flavouring agent in ginger beverages, abstain adsorption of the toxins from GIT to control the parasitic infection. ये क्या करता है, पैरासिटिक इन्फेक्शन को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। ये सब इसके हो गए यूजेज। तो अभी तक हम लोगों ने कौन कौन से देख लिए हैं, Alfalfa, chicory और तीसरा हमारा क्या था, Ginger. चलिए नेक्स्ट अगला देखते हैं। अब हमारा नेक्स्ट जो है वो है fenugreek. fenugreek का क्या होता है, बायोलॉजिकल सोर्स। इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है, ये कंटेन होते हैं, इसमें क्या होते हैं, आप seed of the plant Erigonella phonium griseum, जो कि बिलोंग करता है किस फैमिली से, ल्यूगोमिनास से। ठीक, इसका सिनोनिम्स क्या होता है, fenugreek का सिनोनिम्स क्या होता है, इसका सिनोनिम्स जो होता है मेडिक मेथी होता है। ठीक, इसका सिनोनिम्स थोड़ा अच्छी तरीके से आप लोग याद कर लेना, सिनोनिम्स इंपॉर्टेंट होते हैं कि fenugreek का सिनोनिम्स क्या होते हैं। एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करने जा रहे हैं, एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट का ये या फिर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट का ये क्या होता है इसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट। देखिए फिनोग्रिकाइन हो गए, इरिगोनिलिन हो गए, डायोसजेनिन हो गए, ये सब इसके होते हैं एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट। अब हम लोग यूज की बात करेंगे कि fenugreek का यूज क्या होता है, कहाँ कहाँ ये यूज किया जाता है। डायबिटीज में, हाइपरलिपिडीमिया में, हाइपर कोलेस्ट्रॉल में, अल्सर में, अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक में, इन्फेक्शन में, उसके बाद आर्थराइटिक्स में ये यूज किए जाते हैं। fenugreek कहाँ कहाँ यूज किए जाते हैं एकदम आसान तरीके से यहाँ पे दिया गया है। अगला है garlic. garlic का सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि क्या होता है garlic का सिनोनिम्स। तो क्या होता है garlic का सिनोनिम्स, लहसुन। garlic का सिनोनिम्स होता है लहसुन। लहसुन इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है garlic का, garlic का बायोलॉजिकल सोर्स होता है dried bulb of allium sativum. ठीक, फैमिली क्या होता है इसका, ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, लेलिसियस। लेलिसियस फैमिली से ये क्या करते हैं, बिलोंग करते हैं garlic. एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट अब इसके क्या होते हैं, एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट देख लीजिए, एलिसिन, एलिल प्रोपिल डाइसल्फेट, उसके बाद सेलेनियम, सेकुरिडेंस। ठीक, ये सब होते हैं एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट। इसका यूज कहाँ कहाँ होता है, garlic का यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, तो ये हाइपरटेंशन में भी यूज किया जाता है, डायबिटीज में यूज किया जाता है, हाइपर कोलेस्ट्रॉल में यूज किया जाता है, हाइपरलिपिडीमिया में भी यूज किया जाता है, प्लेटियो में यूज किया जाता है, स्पेंस में भी ये यूज किया जाता है। तो ये पूरा यूजेज है garlic का।
अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट honey. honey को एक और वर्ड में क्या कहते हैं? मधु, जो कि आमतौर पर लोग हमेशा मधु ही कहते हैं। honey को इंग्लिश में बोल देते हैं honey है, honey है, लेकिन honey का दूसरा मतलब एक है सिनोनिम्स है मधु। ठीक, अब honey का बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है? honey का बायोलॉजिकल सोर्स होता है sugar secretion deposit in the honey came by the bees. Bees means क्या होता है? मधुमक्खी। मधुमक्खी के द्वारा जो निकाला जाता है वही हमारा होता है मधु, honey. ठीक, इसका जो होता है एपिस डोर्सिटा होता है। इसका फैमिली क्या होता है? एपिडाई होता है। इसका जो फैमिली होता है एपिडाई होता है। honey का सिनोनिम्स होता है मधु। इसका बायोलॉजिकल सोर्स यहाँ पे दिया गया है। अब हम लोग इसका बात करेंगे एक्टिव कॉन्स्टिट्यूंट और इसका यूज क्या होता है, यूज देखेंगे। तो इसका यूज क्या होता है, इसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूंट क्या होता है? ग्लूकोज होता है, फ्रक्टोज होता है, डेक्सट्रीन होता है, और क्या होता है, मेल्टोज होता है, फार्मिक एसिड होता है, एसिटेट होता है। ये सब honey का एक्टिव कॉन्स्टिट्यूंट होते हैं। इसका यूज किस लिए किया जाता है? न्यूट्रोटिव में यूज किया जाता है, न्यूट्रेटिव में, और कफ में भी ज़्यादातर ये यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग का है amla. amla के बारे में आप लोग सुने भी होंगे और खाए भी होंगे amla. ठीक, तो इसका सिनोनिम्स क्या होता है? अमलांकी। एक सिनोनिम्स इसका और होता है इंडियन गोसबेरी। ठीक, अमलांकी भी होता है, इंडियन गोसबेरी भी होता है। तो ये इसके सिनोनिम्स हो गए। बायोलॉजिकल सोर्सेस के क्या होते हैं? बायोलॉजिकल सोर्स देख लीजिए। ड्राई ड्राई फ्रूट आप फेलिसस एलिम्बिका, फैमिली क्या होता है? You four B S. ठीक, you four B S. तो इसका ये हो गया फैमिली। अब एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज आप लोग का चल रहा है, तो ध्यान से लेक्चर को पूरा देखना। अगर लिखना चाहते हो तो वीडियो को आराम से रोक करके लिख भी सकते हैं। तो इसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है? Gallic acid, ellagic acid, vitamin C, amino acid and phenolin. ठीक, इसका यूज क्या होता है? ये यूजफुल होता है पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट के लिए। उसके बाद accelerate the cell regeneration, building the body immune system. ठीक, ये सब इसके यूज होते हैं। किसके यूज होते हैं? amla का। अब हम लोग नेक्स्ट बात करने जा रहे हैं Ginseng. Ginseng क्या होता है, इसका सिनोनिम्स क्या होता है? Ginseng का सिनोनिम्स होता है निंजिन। निंजिन का सिनोनिम्स होता है Ginseng और Ginseng का सिनोनिम्स होता है निंजिन्स। ठीक, बायोलॉजिकल सोर्सेस के क्या होते हैं? इसके बायोलॉजिकल सोर्स होते हैं dry root of the Panax ginseng, Kerala, Korea, Panax, उसके बाद क्यूनिन फेलिन्स। इसका फैमिली क्या होता है? इसका फैमिली होता है एरालियस। ठीक, या फिर इसको जिंजीबेरेसी भी कहते हैं। इसकी फैमिली यहाँ से भी ये बिलोंग करते हैं। तो ये दोनों नाम आप लोग तैयार कर लेना। इसका मेन इंपॉर्टेंट है एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट। एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है? ओलिनोइक एसिड हो गया, पेनाडाइसियल्स हो गए, पेनाट्रायाल हो गया, डेमेरॉल हो गया। ये इसका होता है एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट। ये किस लिए यूज किया जाता है?
Ginseng तो ये यूज किया जाता है स्ट्रेस में, फैट क्यू में, उसके बाद एरिस्टाइल में, डाइफंक्शन में, हाइपरग्लिसमिया में भी यूज किया जाता है, एजिंग में भी यूज किया जाता है, सीवीएस में भी यूज किया जाता है, मेनोपॉसियल सिम्टम्स में भी ये यूज किए जाते हैं Ginseng. I hope आठ जो अभी तक हमने बताया है इसके बारे में आप लोग को एकदम अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि सबका बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, सिनोनिम्स क्या है, वो किस फैमिली से बिलोंग करता है, उसका एक्टिव कॉन्स्टिट्यूंट क्या है, उसके यूजेज क्या हैं। इतना कंफर्म हो गया। ये जो हेडिंग है, हेडिंग थोड़े से इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जामिनेशन में, हेडिंग देखा जाता है और मेन मेन टॉपिक देखा जाता है कि इसका सिनोनिम्स आपने क्या लिखा है, बायोलॉजिकल सोर्स इसका क्या लिखे हैं और ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, एक्टिव कॉन्स्टिट्यूंट क्या क्या होते हैं और यूज क्या होते हैं। इसमें से ज़्यादा नहीं तो कम से कम यूज में तीन से चार यूज जरूर अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। जैसे स्ट्रेट हो गया, स्ट्रेस हो गया, फैटक्यू हो गया, उसके बाद स्ट्रियल डाइफंक्शन हो गया, हाइपोग्लिसमिया हो गया, जो आसान लगे इसमें से आप लोग इसको यूज तैयार कर लेना। चलिए अब दो और बचा हुआ है, दूसरा हमारा जो नौवां है वो है Ashwagandha और दसवां हमारा है Spirulina. तो चलिए वो भी देख के लेक्चर टोटल कंप्लीट कर देते हैं। तो नौवां है Ashwagandha. Ashwagandha का सिनोनिम्स क्या होता है? Ashwagandha के सिनोनिम्स होता है विदिनिया। Ashwagandha का सिनोनिम्स क्या होता है? विदिनिया। और जीपैट में कभी-कभी ये उठा लेता है कि विदोनी सॉरी विदिनिया क्या सिनोनिम्स क्या होता है। विदिनिया के सिनोनिम्स होता है Ashwagandha, Ashwagandha का सिनोनिम्स होता है विदिनिया। अब विदिनिया इसका Ashwagandha का बायोलॉजिकल सोर्स क्या होते हैं? ये ड्राइड रूट होते हैं आप किसके? विदिनिया सोमनीफेरा के। विदिनिया सोमनीफेरा इसके क्या होते हैं? Biological source. और ये किस फैमिली से बिलोंग करते हैं? सोलेंस, सोलेंस फैमिली से ये बिलोंग करते हैं। इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होते हैं? ट्राइकोटोन हो गए, डाईहाइड्रो एस्ट्रोगुमेस्ट्रॉल हो गए, विदिनामाइन हो गए, विदिनामाइन हो गए, उसके बाद सोमनीनाइन हो गए, एमिनो एसिड हो गए, विद्रेलाइड सॉरी विदेनालाइट्स हो गए, उसके बाद विदेराफेरिन हो गए, ये हो गए। थोड़े से बड़े बड़े नाम हैं यहाँ पे, इसको आराम से लिख के पढ़ लीजिएगा, जिससे थोड़ा सा पढ़ने में भी दिक्कत होता है। ठीक, तो क्या क्या होते हैं इसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट यहाँ पे मैंने बता दिया है। इसका यूज क्या होता है, ये सीडेटिव में भी यूज किया जाता है, डाययूरेटिक्स में भी यूज किया जाता है, इमेटिक्स। अब आप लोग को ये नहीं बताना पड़ेगा डाययूरेटिक्स क्या होता है, इमेटिक्स क्या होता है, ये सब आप लोगों ने फार्माकोलॉजी में पढ़ लिया है। अस्थमा क्या होते हैं, लीवर डिजीज क्या होते हैं, एंटी हाइपरटेंसिव क्या होते हैं, एंटी हाइपरलिपिडमिया क्या होते हैं, हाइपरग्लिसमिया क्या होते हैं, ये सब आप लोग फार्माकोलॉजी में पढ़ लिए हैं, ये सब बताने की आवश्यकता नहीं होगा आप लोग को। सीडेटिव यूज होता है, डाययूरेटिक्स में यूज होता है, इमेटिक्स में यूज होता है, उसके बाद डायस्पिया हो गया, प्लेटिनेंस हो गए, अस्थमा हो गया, नर्विक टोनिक लीवर हो गया, लीवर नेरोटोनिक हो गए, लीवर कंप्लेंस हो गए, ठीक। ये सब इसके क्या हो गए यूज, किसके यूज हैं ये? Ashwagandha के, Ashwagandha के ये यूज हैं। अब हम लोग Spirulina जो कि लास्ट है आप लोग का, चलिए वो भी देख लेते हैं क्या क्या इसका बायोलॉजिकल सोर्स होते हैं और किस फैमिली से बिलोंग करते हैं। Spirulina क्या होते हैं? इसके बायोलॉजिकल सोर्स होते हैं blue green algae Spirulina platensis and Spirulina maxima. इसके फैमिली क्या होते हैं? इसके फैमिली जो होते हैं ओसिलेटोरियस। इसके फैमिली क्या होते हैं? ओसिलेटोरियस। एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट इसके क्या होते हैं? Beta carotene, proteinaceous, nitrogen, lipid, vitamin F, fatty acid, phycobiliprotein, glycogen and rhizomes. ये सब इसके हो गए एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट, ठीक। अब हम लोग लास्ट इसका बात करने जा रहे हैं टॉपिक, क्या यूज होता है इसका Spirulina का, क्या होता है इसका? Immuno stimulatory, hypolipidemic, antiviral, anti inflammatory, anti cancer effect, ये सब के लिए ये क्या किए जाते हैं, यूज किए जाते हैं Spirulina. तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने देखा है Spirulina क्या होता है, इसके बायोलॉजिकल सोर्स क्या होते हैं, फैमिली क्या होते हैं, उसके बाद Ashwagandha के बारे में भी देखा है, फिर amla के बारे में देखा, उसके बाद Ginseng के बारे में भी देख लिया, honey मधु के बारे में भी देख लिया, उसके बाद garlic के बारे में भी देख लिया, उसके बाद हम लोगों ने fenugreek के बारे में भी देखा है, उसके बाद chicory देखा है, दूसरा हम लोग का chicory है, तीसरा Ginger देखा है, और पहला जो हमारा है Alfalfa. ये टोटल हम लोगों ने आज के लेक्चर में herb as health food total complete कर लिया है। अब जो आप लोग का लास्ट बचा हुआ है, लास्ट क्या बचा हुआ है, herbal drug and herb food interaction. बहुत ही छोटा टॉपिक है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसको बहुत जल्द मैं अगले वाले लेक्चर में कंप्लीट कर दूंगा, फिर आप लोग का तुरंत यूनिट थ्री स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर देना। नोट्स हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो सीधा सीधा जाइए टेलीग्राम, टेलीग्राम में अपने और वहाँ पे सर्च करिए सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy, हमारा आ जाएगा ग्रुप, वहाँ पे आप लोग ज्वाइन होकर के पीडीएफ वहाँ से कलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.